नमस्कार आप देखे रहें न्यूस पूर इंडिया मैं हूँ आपके साथ कुमार पाली शहर के निकट सदर थाना ख्षेतर के भाले लाओ गाउं में शक के अनुसार फोटे बेटे के द्वारा 55 वर्षिय मापानी देवी और 30 वर्षिय बेटी कविता को मार कर डबल मर्डर के गड़े में दफनाने का मामला सामने आया है तो गाउं में संसनी फैल गई है तूचना पर सदर थाना पुलिस मौके पर पहुँची और गड़े को दुबारा खुलवाया तो अंदर से दोनों के साथ शव मिले और सब को पाली के बांगर अस्पताल मौर्चरी में रखा गय और पुलिस बारा आगे की कारवाई शुरू की गई है तो इसके अनुसार बड़े बेटे रमेश ने बताया कि सुरेश जो उसका छोटा भाई है वह नशे के लिए मां और बहन से अक्सर जगडा करके रूपियों और गहने मांगता था जमिन बेचने का भी दबाव बनाता था मैंने मां और बहन से बात करने की कोशिश की लेकिन उनसे बात नहीं हो पाई तो मैं अपने छोटे भाई सुरेश को फोन किया लेकिन उसने भी कोई जवाब नहीं दिया इसको लेकर मुझे संदे हुआ और बस के द्वारा 26 मार्च को गाउं पोचा मां बहन की तलाश मे वहां गया लेकिन नहीं मिले तो फिर पूलिस को सुझना दी जब कल सुबह घर पहुंचा तो मकान का दर्वाजाद तोड़वाया तो अंदर खून बिखरा पना था फेत पर चार जगा जेसे भी के खड़े-खुदे मिले उसमें मिट्टी भरे वी थी चक होने पर मकान की जैसे भी से खुदाए करवाए तो मा बेटी दोनों के श्याओ मिले पुलिस आरोपी के तलाश में जुट गई है कि अंदर दोड़े-डोडी हो मिली है कल इनके गुमसुदगी दर्ज करवाई गई थी इनके बेटे के द्वारा कि मेरी मा और जो बेहन हैं उनसे संपर्पने हो पा रहा है और उसके अधार पे MPR दर्ज की गई और आज फिर इन्होंने बताया कि हमने आकर के गर पे आकर के जैक किया है और यहां पर कुछ बलड के निशान है उसके बाद में साधर सेचो और स्यो जो जो ग्रामिन है अधिसे इस पी अगरम लोग मोगे पर यहां जगह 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 जए से गड़े की वे थे तो उसके आधार पर दो तीन जगह चेक किया फिर लाश्किन यहां और पुरंत की जमीन हो दिए डेड़ बोडी को मॉर्चरी में स्विट कर दिया हुए और हमारे जो टी में हैं वो अब एनलेसिस कर रही है और जो विभिन सस्पेक्ट है नेकराने रखते हुए हम जल्दी ही इनको पकड़ कर पूरे मामला का खुड़ा सक रहे हैं